अगर कोई प्रोजेक्ट बन रहा है आपका, तो उसमें जमीन को लेकर के आप मौफ़जा क्यों नहीं दे रहे हैं उनको? चित्कूट में डिफेंस का कॉरिडोर बनने जा रहा है लेकिन कॉरिडोर के लिए जो जमीन लिजा रही है वो पुराने रेट पे लिजा रही है अगर आप कोई प्रोजेक्ट बनाना चाहते है तो उसमें देरी क्यों है और देरी इसलिए है क्योंकि सरकार सही मुआज़ा नहीं देगी आयोध्या रामपत के निन्वान में नया घाट के सादस गन तक मुआज़ा के इनाबादिकारियों ने भारी लूट की आयोध्या से जागा जमीनों का गोरक धंदा कहीं नहीं हुआ जिस तरीके का विकास होना चाहिए था वो विकास सरकार नहीं कर पा रही है अगर कोई प्रोजेक्ट बन रहा है आपका तो उसमें जमीन को लेकर के आप मुआज़ा क्यों नहीं दे रहे हैं उनको जो मुआज़ा उनको मिलना चाहिए किसानों को नहीं दे रहे हैं वो पुराने रेट पे ली जा रही है मैं जानना चाहता हूँ सरकार सकी आगरिका सरकार को क्या फर्रक बढ़ता है खजाना किसान के ऊपर चला जाए तो सरकार क्यों नहीं दे रही उनको मौफ़जा और मौफ़जा कब का दे रहे हैं कब का मुआफ़ा दे रहे हैं जाने कब का मुआफ़ा मिलना है पांस सो हेक्टर जमीन लेना चाहते हैं आप किसानों की पांस सो हेक्टर जमीन लेना चाहते हैं आप और मुआफ़ा क्या दे रहे हैं क्या सरक्ल रेट बढ़ा करके मुआफ़ा नहीं मिलना चाहिए कि वो बजट में मैं चर्चा करूंगा कि लखनू में दिल्ली की तरह लखनू में भी एक एरपोर्ट के पास एरिया डवलप होगा जिसमें फाइव स्टार से लेकर के नजाने क्या क्या चीज़ें बनेंगे अगर आप कोई प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं तो उसमें देरी क्यों है और देरी इसलिए है क्योंगी सरकार सही मुआज़ा नहीं देगी और हम लोगों ने तो ऐसी जगे देखा है सुना भी है लोगों से मैं मिला भी हूं कि जहां पर किसान और जो वरसों से लोग रह रहे थे उनके साथ बहुत बड़े पेमाने पे भीदवाब हुआ और मैंने अदेश मोद हर बार कहा पत्र लिकर के भी सरकार को भेजा कि अगर कोई पुन्य का काम होने जा रहा है अगर बहुत बड़ा कोई काम होने जा रहा है तो उसमें किसान के साथ क्यों है भीदवाब जो बरस रामपत के निर्वान में नया घाट के सादेज गन तक मुआपजे के इनामपा दिकारियों ने भारी लूट की वेपारियों और आम जन का सोशन हुआ मैं जानता हूँ वहाँ पर बहुत सारे प्रतिस से लोग मुझसे मेरेते आकर के और सर्यों में खड़े होकर के उन्होंने अपने जन्यों की कसम खाकर के का था कि हम बोट नहीं देंगे बीजेपी को एरपोर्ट के निर्मार में किसानों की जमीन को सही मुआपजा नहीं दिया गया माजा बरेटा माजा जम थरा मैं किसान परेशान है तीन चार पीडियों से रह रहे हैं लोग उनकी जमीन का मुआफ़ा नहीं दे रही सरकार चौदे कोसी पंच कोसी मार्क में चौड़ी कंड में जिन लोगों का मकान जमीन पर जिन लोगों का मकान और जमीन जा रही है उनको मुआफ़ा सरकार नहीं दे रही है और आयोध्या से ज़्यादा जमीनों का गोरक धंदा कहीं नहीं हुआ सत्ता के सनच्छे में रजिस्ट्रियों में अनिम्ताएं हुई कितने घंटे में कितना बदल गया कुछ मिनिट में कुछ करोडों कमा लिया और जिस तरीके का विकास होना चाहिए था वो विकास सरकार नहीं कर पा रही है झाल